आपने पतंजलि का नाम तो सुना ही होगा। बाबा रामदेव द्वारा पतंजलि का कारोबार साल दो हज़ार छह में शुरू किया गया था। कई समय से विवादों में चल रही पतंजलि को बड़ी राहत मिली है। अभी हाल ही में बाबा रामदेव ने एक बड़ी खुशखबरी मिली है। दरअसल दिवालिया घोषित न्यूट्रीला मेकर Ruchi Soya को पतंजलि ने खरीद लिया है। Ruchi Soya अब बाबा रामदेव की कंपनी पतंजलि की हो गई है। बता दें कि बाबा रामदेव की कंपनी पतंजलि ने Ruchi Soya को चार हज़ार तीन सौ पचास करोड़ रुपए में खरीद लिया है। पतंजलि आयुर्वेद का ये पहला बड़ा अधिग्रहण है। वहीं इस सप्ताह होने वाला दूसरा सबसे बड़ा अधिग्रहण है। पतंजलि के प्रवक्ता एस के तिजारावाला ने कहा कि Ruchi Soya के अधिग्रहण से जुड़ी सारी प्रक्रियाओं को पूरा कर लिया गया है और साथ में सभी राशि भी जमा करा दी है। एस के तिजारावाला के मुताबिक Ruchi Soya के अधिग्रहण के बाद रामदेव ने एक सौ पच्चीस करोड़ देशवासियों के सहयोग व समर्थन के लिए धन्यवाद दिया है। बता दें कि दिसंबर दो हज़ार सत्रह में नेशनल लॉ ट्रिब्यूनल इंसॉल्वेंसी प्रक्रिया के तहत Ruchi Soya नीलामी का आदेश दिया था, लेकिन दो हज़ार उन्नीस में पतंजलि ने Ruchi Soya को अधिग्रहण करने का अप्रूवल हासिल किया था। एन सी एल टी ने पतंजलि की ओर से जमा कराए गए छह सौ करोड़ रुपए के स्रोत के बारे में सही जानकारी न मिलने पर अधिग्रहण के फैसले को सुरक्षित रख लिया था। दरअसल Ruchi Soya बैंकों पर नौ हज़ार तीन सौ पैंतालीस करोड़ रुपए का बकाया था, जिसमें भारतीय स्टेट बैंक के नेतृत्व वाले बैंकों के समूह का कुल नौ हज़ार तीन सौ पैंतालीस करोड़ रुपए बकाया था। साथ ही एस बी आई का अठारह सौ करोड़ रुपए, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का आठ सौ सोलह करोड़, पंजाब नेशनल बैंक का सात सौ तिरालीस करोड़ और स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक का छह सौ आठ करोड़ रुपए बकाया था। वहीं डी बी एस का दो सौ तिरालीस करोड़ रुपए बकाया था।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.